सोनम कपूर अब मिसेज अहूजा बन गई हैं सोनम ने अपनी शादी में लाल रंग का बड़ा ही सुन्दर लहेंगा पहना था सोनम को इस लाल जोड़े में देखकर हर किसी की नजरे सिर्फ उनी पर ही ठिकी हुई थी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सोनम कपूर के इस लाल रंग के जोड़े को बनाने में पूरे 18 महीने का वक्त लगा था सोनम के लहेंगी की चर्चा इन दिनों सोशल मीडिया पर खूब हो रही है हर कोई यही सोच रहा था कि बॉलवुट की पैशन आइकन सोनम आखिर कैसा लहेंगा पहनेंग की और जब सोनम का दुलहन वाला लोग सामने आया तो हर कोई देखता ही रह गया वैसे सोनम के अलावा बीते साल इंडूस्ट्री की सबसे पॉप्लर शादी रही थी अनुश्का शर्मा की अनुश्का शर्मा ने विराज कोली के साथ डेस्टिनेशन वेडिंग की थी मीडिया की नजों से दूर अनुश्का शर्मा ने विराज संग पेरे लिये थे विडार्ट संग पेरे लेने के बाद अनुष्का की शादी की फोटो जब इंटरनेट पर सामने आई तो लोगों की excitement साथ में आश्मान कर पहुँच गई अनुष्का शादी के जोड़े में एक अमाल धा रही थी जहां अनुष्का ने शादी के जोड़े के लिए लाल बरं नहीं बल की फिंग कलर का चुनाप किया वही सोनम लाल बरं के जोड़े में नज़र आई ऐसे हमें तो दोनों ही दुलहन की लिबास में बेस लगी लेकिन आपको इन दोनों में से किसकी शादी का जोड़ा सबसे अच्छा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं